वो कौन से पाँच युवा प्लेयर हैं जो इस साल के अंत तक एक नॉमल खिलाडी से स्टार प्लेयर बन सकते हैं कहते हैं किसी भी एक नॉमल खिलाडी को स्टार बनने के लिए महस कुछ महिने चाहिए होते हैं एक साल चाहिए होता है अब इस साल की शुरुवात हुई है तो साल की शुरुवात में हम यह रिपोर्ट बना रहे हैं कि इस साल के अंत तक टीम इंजिया के वो कौन से पांच युवा खिलारी हैं जो इस साल के अंत तक स्टार खिलारी बन सकते हैं जिनका नाम गूंजेगा विश्व क्रिकेट में जैसे की साल 2021 और 22 में सूर्कुमार यादव के साथ हुआ साल 2021 के शुरुवात में वो टीम इंडिया में भी नहीं थी लेकिन साल 2021 के अंत में फिर 2022 में नंबर वन प्लेयर रहे ऐसे ही कौन से वो पांच युवा खिलारी जो टीम इंडिया में जोड़तों चुके और उमीद ही है कि इस साल अगर उन्हें लगातार मौके मिलते रहे तो इस साल के अंत में ये बड़े स्टार बन जाएंगे बड़े युवा खिलारी है तो एके करके मैं आपको उन सभी खिलारियों से प्रूबरू करवाता हूँ इस तिसमें सबसे उपर नाम है राहुल प्रिपाथी का जी हाँ वही राहुल प्रिपाथी जो अभी ये मिन्जा के तरफ से सिर्फ दो मैच खेले हैं सिर्फ दो टी-ट्वेंडी खेले हैं लेकिन दूसरे टी-ट्वेंडी में जिस बेख़ौफ अंदाज में उन्होंने ब बता दिया कि मैं यहां पर रूल करने के लिए उन्हों दब कर खेलने के लिए नहीं दूसरे खिलाडी खेलते होंगे अपने लिए रण मराने के लिए मैं खेलता हूँ खौफ पैदा करने के तो यह राहुल प्रिपाथी को अगर इस साल लगातार टी-ट्वेंटी में मौक तो उन्होंने रूल किया ऐसे राहुल प्रिपाथी भी है आईपिल में बहुत रंस है जो मैसिक में बहुत रंस है अब जाकर टी मिल्याय मौका मिला है तो अमीद है कि वो भी स्काई की तरह चाह जाएगी इसके बाद इस लिसमें दूसा खिलाडी है शुभमन गिल जिहां शुभमन गिल ने वंडे क्रिकेट में शिखर दवन के जगा चीन कर अपना इस्थान पका कर लिया है और आज जिस तरीके कि उन्होंने पारी खेली साथ गेंदो पर जो सत्तरन बनाए हैं वो सोलह इनिंग्स वंडे के बाद टीम इंडिया के नमबर वन खिलाडी बन गए ह सबसे जादर नमनाने वाले खिलाडी शुमन गिल बन गए हैं रोई शर्मा को भी एक खिलाडी बहुत पसंद है तभी उन्होंने इशान किशन से उनको ऊपर खिलाया है इसी वज़े से ये कहा जा रहा है क्योंकि लगातार कप्तान का भी भरोसा उनको मिल रहा है तो ये सा साल 2023 उनके लिए बहुत खास बन सकता है वर्लकप भी भारत नहीं होना है और अगर गिल को टीम इंजा में सरामी बल्लेबास के तौर पर लगातार मौके दिये गए तो वो इस साल कमाल कर सकते हैं इसके बाद तीसा बल्लेबास है इशान किशन वैसे तो भारती टीम में दो साल 2023 के लिए उम्मीदे बढ़ा दी यानि कि ये साल वो ये बता रहे हैं कि वो शांदार प्रदर्शन करेंगे क्योंकि प्रिश्रा साल उन्होंने अल्ट बड़ा अच्छा तरीके से किया है तो रश्यतक के साथ किया है इशान को बंडे में शायद का मौके मिले लेकिन टी अपनी अतार से पहले बांगदेश पर नोने कहल पर पाया फिर भारती पिछों पर भी बल्ले बाजों का होश उडाया इनके लिए भी साल 2023 बहुत खास होने मना है पिछले साल ही उन्होंने टीम इंडिया से डेब्यू किया संसनी भारत की नई संसनी लोगों नहीं ने कहा आई पेल में तो शांदार गेंबाजी करी नहीं है अब इन्होंने पिछली दो सिरीज में जिस तरीके की गेंबाजी की है शिलंका के खिलाफ T20 में खास तोर पर और फिर इनको बंडे में खिलाया जा रहा है कि कहा जा रहा है कि ये साल अगर उम्रान लगतार अच्छी बॉलिंग करते रहे गए सीखते गए अपने आपको अपडेट किया तो इस साल के अंतर तक उम्रान एक स्टार गेंबाज के लिस्ट में शामिल हो जाएंगे और कोई बड़ी बात नहीं कि उम्रान इस साल के अंतर तक वो जो सबसे तेज गेंद ठेकना का रिकॉर्ड है वो भी तोड़ और उसके बाद आखरी नाम आता है इस किसमें मुहमाद सिराज का ऑस्टेला के खिलाफ हो ऑस्टेला के धर्ती पर हो क्या शांदार उन्होंने गेंबाजी की थी और तभी से वो पूरी दुनिया की नजरों में आ गए तो गाबा का घबन तोड़ने में सबसे एहम जो है रोल सिराज नहीं निभाया था पांच विगेड लिये थे वहीं से उन्होंने बता दिया था कि वो क्रिकर में कुछ बड़ा करने के लिए लगातार उनको वंडे और टी-ट्वंटी में भी मौका दिया जा रहा है और जिस तरीके से पहले वंडे में भी उन्होंने शेलंगा के बल्लेबाजों को दोनों ओपनर्स को आउट किया एक का तो इस सार के अंतर तक स्टार गेंबाजों के रिस्ट में शामिल हो जाए तो यह वो पांच कि राड़ी थे जिमके पास पूरा मौका है इस साल को अपना साल बना देगा आप इस वारे में क्या राय रखते हैं बताएगा फ़लाल इस वीडियो को देखें के लिए बहुत को फॉलो जबूर करें क्रिकेट में क्लब न्यूस 24 स्पोर्स